नमस्कार, क्राइम तक देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ दीपक सिंह। आज बात करेंगे pakistan की। pakistan की बात इसलिए यहाँ पे अहम है क्योंकि pakistan बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड है कि किस तरीके से तालिबान की सरकार बने। तालिबान की सरकार बनने में pakistan का फ़ायदा बहुत ज़्यादा है, लेकिन हमें ये समझना पड़ेगा कि pakistan afghanistan में इतना इंटरेस्ट क्यों ले रहा है। तो अगर आपको मैं बताऊं तो pakistan के आईएसआई के जो प्रमुख हैं, जो जासूस, जो उनकी कम्युनिटी है, जो जासूसों की जो हेड हैं, वो इस वक्त afghanistan में मौजूद हैं और उसके लिए कुछ तस्वीरें वायरल हो रही हैं और जो कुछ तस्वीरें भी आई हैं जो मैं आपको कोशिश करूंगा कि मैं आपकी स्क्रीन पे दिखा सकूं, उसमें साफ तौर पे दिख, दिख रहा है कि किस तरीके से afghanistan के लोग pakistan का विरोध कर रहे हैं। pakistan I S I S I के जो प्रमुख हैं, जो अब रास्ते में निकल रहे थे तो लोगों ने उनका विरोध प्रदर्शन, विरोध किया, उनको वहाँ से जाने के लिए कहा। वो किसी भी तरीके का दखल नहीं चाहते हैं afghanistan में, ख़ास तौर पर तब तालिबान की जब सरकार बनाने की बात आ रही है उस उसमें आईएसआई के जो प्रमुख हैं उनका बहुत अहम रोल माना जा रहा है। तो आपको ये समझना पड़ेगा कि pakistan क्यों afghanistan में इतना इंटरेस्ट ले रहा है और बार बार क्यों आईएसआई के जो प्रमुख हैं वो वहाँ पे जाके बातचीत कर रहे हैं। तो ये पहली दफ़ा नहीं है कि pakistan afghanistan में दखल देने की कोशिश कर रहा है। हम बात करेंगे 1965 या 19 या मिड नाइनटीन सेवेंटीज़ की, जिस वक्त ईरान के साथ मिलकर pakistan ने वहाँ की जो सरकार को हटा के दाऊद खान करके एक शख्स थे उनको सत्ता पे बैठाया और मतलब उनका उनको उम्मीद थी कि इससे pakistan का फ़ायदा भी बहुत रहेगा और ईरान का भी फ़ायदा रहेगा। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि afghanistan की जो अर्थव्यवस्था है वो तीन तरीके से, सोशलिस्ट, कम्युनिस्ट और इस्लामिस्ट, ये तीन आप समझ लीजिए। सोशलिस्ट की बात इसलिए क्योंकि पहले अमेरिका और ब्रिटिश थे, फिर बाद में कम्युनिस्ट आए, फिर अब जाके इस्लामिस्ट आए हैं। तो सोशलिस्ट की हमने बात कर ली। तो pakistan और ईरान ने किसी तरीके से दाऊद खान को बैठाया सत्ता पे। नाइनटीन सेवेंटीज़ जब ख़त्म होते होते जब रशिया रूस का दखल बढ़ता गया afghanistan में, तो वहाँ पे दाऊद खान को हटा दिया जाता है। तो जो सालों की मेहनत थी pakistan और ईरान की, जो चाहते थे कि afghanistan में उनके बैठाए हुए कठपुतली की सरकार रहे, वो वहाँ से उखड़ चुकी थी। और ये नाइनटीन सेवेंटीज़ में जब सिविल वार हुआ उनके afghanistan में एक बार फिर से की सत्ता से हटाने के लिए, तो pakistan और ईरान को मुँह की खानी पड़ी। लेकिन उन्नीस साल बाद 1989 में जब रूस वहाँ से निकल रहा था, मतलब afghanistan छोड़ के जाने लगा, तो उस वक्त फिर से pakistan को अपना रोल समझ में आने लगा। उसे लगा कि मैं ही हिमायती हूँ, मैं ही afghanistan का उत्थान कर सकता हूँ। तो afghanistan के उत्थान में pakistan ने फिर से मदद की। 1989 में जैसे ही रूस बाहर गया, pakistan ने अपने नुमाइंदे भेजे कि किस तरीके से afghanistan में सरकार का गठन हो। 1989 से लेकर 1992 तक, आ, 1992 में अगर मैं बात करूँ तो मुजाहिदीन की एक सरकार आई जो कुछ आ, मतलब कुछ देर तक बैठी है, कुछ सालों तक रही, लेकिन वहाँ पे भी आ, वो चाहते थे कि इस्लामिक रूल और कानून रहे, सब कुछ रहे।
लेकिन 1992 में फिर से क्या होता है कि वहाँ पे सिविल वॉर होता है, तालिबान की आ जाती है सरकार। तालिबान की सरकार में उस वक्त भी pakistan का सबसे बड़ा और अहम रोल था कि pakistan चाहता था कि किसी भी तरीके से जो भी सरकार उनके पड़ोस में बने उसमें ख़ास तौर पर उनका दखल हो। तो आप समझिए मिड नाइनटीन सेवेंटीज़ में, मतलब 1965 से लेकर जो 1970 का दौर था उसमें दाऊद खान आते हैं। नाइनटीन सेवेंटीज़ में आ, रूस के दखल के बाद दाऊद खान चले जाते हैं, pakistan और ईरान की जो मेहनत थी सब बर्बाद हो जाती है। फिर 1989 में, मतलब 19 साल बाद जब रूस चले जाता है, मतलब कम्युनिस्ट सरकार चली जाती है, तो फिर दोबारा pakistan जाता है अफगानिस्तान में और कोशिश करता है कि किसी तरीके से सरकार बन सके। लेकिन नाइनटीन नाइन्टी टू में जब फिर से वहाँ पे सिविल वॉर की आ, होती है तो फिर pakistan को तालिबान को लाके अफगानिस्तान की सत्ता में बैठाना पड़ता है और वो चाहते हैं कि किसी तरीके से कठपुतली की सरकार रहे। अब बात करते हैं कि तालिबान की सरकार आ गई। अब तालिबान की सरकार आने के बाद आ, उनके रिश्ते अमेरिका से अच्छे नहीं रहे और उसके बाद नौ ग्यारह के हमले के बाद से ही आ, उसके बाद तालिबान वहाँ से चले जाता है। उसके बाद आती है वहाँ पे एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट आती है, लोगों के चुने हुए प्रतिनिधि आते हैं जो वहाँ की सत्ता संभालते हैं। अब यहाँ पे गौर करने वाली बात ये कि जो चुनी हुई सरकार आती है, जिन्हें लोगों ने वोट देकर अफगानिस्तान की संसद में बैठाया, वो लोग अब pakistan के बारे में बात नहीं कर रहे, वो pakistan से दुश्मनी मोड़ लेते हैं और वो रुख करते हैं इंडिया का, भारत का। वो चाहते हैं कि भारत के साथ दोस्ताना संबंध बने, ना कि बजाय pakistan के। अब pakistan को ऐसा लगता है कि हमने इनकी इतनी सालों से मदद की, इनकी जब भी इनको ज़रूरत पड़ती थी हम पहुंच जाते थे, तो ऐसा क्या हो गया कि ये अब भारत की तरफ इनका रुख कर रहे हैं। भारत की तरफ जैसे अफगानिस्तान ने रुख किया था, जो उनकी चुनी हुई सरकार आई थी, तो भारत ने काफ़ी सहायता की, उनके हथियार दिए, उनके फौजियों को ट्रेनिंग दी और उनके लिए डैम बनाए, उनके लिए जितनी भी डेवलपमेंट के काम थे सारे काम किए। लेकिन अब एक बार फिर से सिविल वॉर का जैसे माहौल है वहाँ पे और फिर से वहाँ पे तालिबान अब आ चुका है। तालिबान ने कल दावा भी किया कि panjshir में उनको हराने के बाद अब पूरे अफगानिस्तान में उनका कब्जा है। लेकिन इसके बाद भी यहाँ पे सबसे बड़ी जो कल बात सामने भी आई और मैं उसमें अगर आपको अपडेट दे दूँ तो उसमें बात ये थी कि कल ये कहा गया था कि pakistani एयरफोर्स के जो ड्रोन्स थे उन्होंने panjshir पर हमला किया और panjshir पर बम गिराए। लेकिन सुबह आते आते तक हमें एक खबर आई सामने कि pakistan की जो स्पोक्स पर्सन जो प्रवक्ता हैं वो क्या है, उन्होंने कहा कि लंबी दूरी की मार के लिए उनके पास हथियार नहीं है, मतलब लंबी दूरी मार, मार करने के लिए ड्रोन्स नहीं है उनके पास। हालांकि 2015 में pakistan ऐसा पांचवा देश था जिसके पास अटैकिंग ड्रोन था। उन्होंने अपने ही देश में अपने ही आतंकवादियों को मारने के लिए, जो कायदे से कहा जाता है कि pakistan आतंकवाद पालता है, उसको पैसे मिलते हैं उनको मार गिराने के, ताकि वो ग्रे लिस्ट और जितने भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है उनको ब्लैक लिस्ट ना करें, तो इस वजह से वो दिखा दुनिया को दिखाता है कि हम लड़ रहे हैं। तो वहाँ पे आतंकवाद के खात्मा खात्मे के लिए उन्होंने एक अटैकिंग ड्रोन बनाया था, 2015 की बात है। लेकिन वो उनके पास शायद लेज़र गाइडेड ड्रोन थी उस जो उन्होंने इस्तेमाल किया, मैं नाम भूल रहा हूँ उसका। लेकिन ये बात जाहिर है कि ऐसा हम नहीं कह सकते कि pakistan के पास अटैकिंग ड्रोन नहीं है। अब जब बात आती है कि panjshir पे जो हमला हुआ वहाँ पे pakistani ड्रोन का इस्तेमाल हुआ या नहीं हुआ, तो जितने भी वहाँ के सूत्र हैं वो ये कह रहे हैं कि pakistan के जो ड्रोन्स थे वही आया था और इसमें pakistani एयरफोर्स का हाथ है। इसके बाद खबर आती है कि ईरान, जो मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि ईरान और pakistan में पहली दो अच्छी दोस्ती थी, उन्होंने पहले ही कहा था कि नाइनटीन सेवेंटीज़ में उन्होंने मिलकर सरकार बनाई थी। तो उन्होंने अब इस चीज़ को कहा है कि pakistan afghanistan के इंटरनल मैटर से दूर रहे, क्योंकि विदेशी जो फौजें हैं वो अगर अमेरिका है तो चली गई है, तो pakistan को भी अपनी एयरफोर्स नहीं भेजनी चाहिए थी और panjshir में अगर उन्होंने भेजा है तो ये बहुत गलत है। और खुले तौर पे ईरान ने pakistan को धमकी दी है, जिसके बाद pakistan के आला अधिकारियों का ये बयान आया है कि उनके पास लंबी मारक वाले ड्रोन्स और अटैकिंग ड्रोन्स नहीं हैं और उनके पास जो ड्रोन्स है नॉर्मल ड्रोन्स ही रहते हैं। बहरहाल ये तो बात हुई जो pakistan और इनकी। तो अब बात करते हैं कि क्यों pakistan इतना इंटरेस्टेड है। तो pakistan इसलिए इंटरेस्टेड है क्योंकि देखिए आप afghanistan को हम पहले ही उनके प्रवक्ता कह चुके हैं कि उनको चाइना की तरफ से इन्वेस्टमेंट भरपूर मिलने वाला है, तो चीन इन्वेस्टमेंट कर रहा है, मतलब भारी मात्रा में उनको पैसे मिल रहे हैं। रशिया की तरफ उनको तालिबान को जाना पड़ेगा क्योंकि जो इंटेलिजेंस है, जो आपको पता करना पड़ेगा कि आपके देश में कौन हमला कर सकता है कौन नहीं कर सकता, क्योंकि अमेरिका आपका साथ छोड़ चुका है, तो इस वक्त काम आता है रशिया। तो रूस को आप, रूस आपको इंटेलिजेंस देगा, चाइना आपको इन्वेस्टमेंट करेगा और आपको पूरी दुनिया के साथ अगर बिजनेस करना है तो यूएस और यूरोप के साथ आपको मिलकर रहना पड़ेगा, क्योंकि यूएस और यूरोप ग्लोबल इकोनॉमी में उनका बहुत बड़ा कंट्रोल है। तो अगर आप तालिबान की जो सरकार है उसको इन, इन साल गठजोड़ बना के इनके साथ रहना पड़ेगा। तो pakistan को लग रहा है कि तालिबान की जो नई सरकार आएगी वो शायद बात ना कर पाए, तो इसलिए वो ड्राइविंग सीट पे बैठ के, मतलब खुद ड्राइव करते हुए, अब तालिबान को पीछे बैठाते हुए सारे देशों से बात कर रहा है और सारे देशों को न्योता दे रहा है कि आप आइए और इनके सरकार गठन में काम कीजिए। ये नहीं कि तालिबान भेज रहा है, तालिबान ने खुद pakistan को कहा है कि आप बताइए हमें किससे बात करनी चाहिए, हमें किससे नहीं बात करनी चाहिए। आपको ये भी पता होना चाहिए कि pakistan के आईएसआई की चीफ का जो उन्होंने उनके प्लानिंग के तहत ही panjshir पे उनकी तालिबान की जीत मुमकिन हो पाई थी। बहरहाल लेकिन खबर ये भी है कि अभी भी वहाँ पे भीषण लड़ाई चल रही है और सुबह तक ये भी खबर आई थी कि उस पर वहाँ पे उन्होंने किसी अज्ञात सैन्य विमानों ने उस पर हमला कर दिया था। तो मैं आपको इसमें थोड़ी सी अपडेट इसमें और दे दूं कि अज्ञात जो सैन्य विमान थे, ऐसा कहा जाता है कि जो नॉर्दर्न अलायंस है, जो नॉर्दर्न अलायंस में जो डेढ़ से दो लाख की जो पॉपुलेशन है, जो वहाँ लोग रहते हैं, वो उज्बेकिस्तान और तजाकिस्तान के लोग हैं। अगर आप afghanistan का मैप देखें तो वहाँ पर जो उनके पड़ोसी देश हैं तजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान उनके नॉर्थ नॉर्दर्न पार्ट में है और वहाँ के लोग ज़्यादा हमदर्द हैं जो नॉर्दर्न अलायंस है, जो panjshir के इलाकों से। और ये भी खबर है कि जब तालिबान कब्जा कर रहा था afghanistan में, तो जो उनके अच्छे पायलट्स थे, जो भी लोग थे, वो तजाकिस्तान भाग गए। और इसमें आपको एक बात और ध्यान देनी पड़ेगी कि तजाकिस्तानी दुनिया का एकमात्र ऐसा देश है जहां पे अभी भी एक्टिव अफगानिस्तान एम्बेसी है। मतलब उसने तालिबान की जो सरकार को अभी तक मान्यता नहीं दी है, जो वहाँ पे एम्बेसी है वो अभी भी उमर अमरुल्ला सालेह को ही अपना प्रेसिडेंट मानता है। तो इस बीच का ये भी खबर आई थी कि मसूद अजहर भी तालिबान तजाकिस्तान भाग गए थे। और उसके बाद आज सुबह जब तजाकिस्तान से अजहर जो बयान ऑडियो वायरल करते हैं कि ऑडियो में वो कहते हैं कि अभी जंग जारी है और मैं लोगों से अपील करता हूं कि वो खुलकर तालिबान का विरोध करें। तो इसकी तुरंत बाद आ, कुछ प्लेन्स आते हैं जो आ, आर्मी एयरफोर्स के प्लेन्स रहते हैं जो तालिबान के ठिकानों पर बम गिराते हैं। तो इससे सीधा सा मतलब लगता समझ में आता है कि शायद हो सकता है कि तजाकिस्तान या उज़्बेकिस्तान के आर्मी हो या उनकी एयरफोर्स हो जिन्होंने तालिबान पर हमला किया हो। तो बहरहाल आपको जो भी अपडेट्स है हमने सारी बताए, तो अगर आप हमारी खबरें पढ़ना चाहते हैं तो CrimeTak.in पे आके विजिट करें।